गुड इविनिंग आवेरी वेलकम टी न्यूज टीवी 99 हमारी स्क्रीन पर जो वीडियो बताई जा रही है ये एक ऐसी लाचार मजबूर औरत की वीडियो है जिनका नाम रेशमा आईशा है और ये अपने इंसाफ के लिए पोलिस डिपार्टमेंट का दर्वाजा खटकटाया लेकिन वहाँ पर इन्हें इंसाफ नहीं मिला और ये अब मीडिया के थरो अपना इंसाफ चाह रही है आप देख सकते हैं हमारी वीडियो में इनका नाम रेशमा आईशा है और ये एक नाबिना औरत है इनके हस्बन का नाम महमत अफजल है महमत अफजल ग्राम पंचायत में अलेक्ट्रिक का काम करता है दरगा कातिश खां वहाँ पर ये काम करता है रेशमा आईशा का कहना है कि दो साल पहले ही महम्मत अफजल इन्हें डिवॉस दे चुका था और देर साल से ये जबर्दस्ती रेश्मा आईशा को अपने साथ रहने के लिए मजबूर कर रहा है। इतना ही नहीं शराप पी कर रोज गाली गलोच कर रहा है और आउलाग के साथ भी इनका भीवियर अच्छा नहीं है। रेश्मा आईशा का कहना है कि महम्मत अफजल की दूसरी भी बच्चे है और इन्होंने कहा है कि इन्हें बैंगलूर से पेंशन आती है और ये जितने साल इनकी शादी हुई है तब से ये महम्मत अफजल को हर महने 10,000 रुपे देते आई है और इनके दो जाती घर थे वो भी महमत अफजल बेज डाली और इन्होंने देड़ लाक के खरीप पैसे महमत अफजल को दिये हैं आखिरकार रेश्मा आईशा अपने हस्बंड की जुम और ज्यादाती से तंग आकर राजिंदरनगर में आकर रहने रगी है और इन्होंने राजिंदरनगर पोलिस के ऑफिसर इस केस को रजिस्टेट किया लेकिन यहां पर कोई भी इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही है यहां के स्टाफ सिर्फ और सिर्फ कौंसलिंग करना बहुत अच्छी बात है लेकिन कब तक जब कोई औरत किसी के साथ जिन्दगी गुजारना नहीं चाह रही है तो स से इन्साफ दिलाए ना के सिर्फ और सिर्फ कौंसलिंग करते रहे इतना ही नहीं महमत अफजल का सपोर्ट कुछ ऐसे पोलिस के मखबर है जो इसे भरपूर सपोर्ट कर रहे हैं और इस लाचार मजबूर औरत रेशमा आईशा पर दबाओ डाल रहे हैं कि वो महमत अफजल पर दबाओ और धमका रहे हैं कि वो अपना केस वापिस ले ले और महमत अफजल के पास आ जाए और एक तरफ से पोलिस भी इन गुनेगारों का साथ दे रही है इसलिए आज रेशमा आईशा अपने इंसाफ के लिए लड़ रही है अगर अपने इंसाफ के लिए लड़ना गलत है तो गलत ही सही मीडिया को रेशमा आईशा से हंदर दी है और वो सपोर्ट कर रही है इसलिए पोलिस को भी चाहिए के सही और गलत की पैचान करे ना के गलत लोगों का साथ दे पोलिस पब्लिक के लिए होती है और एक तरफ से पोलिस ही पब्लिक का सुरक्षा कवज है इसलिए पोलिस को चाहिए के सही का साथ दे ना के गलत का साथ और जो पोलिस के इंफॉर्मर है वो गलत लोगों का साथ दे कर गलत लोगों के मगबर ना बने जो मीडिया के रिपोर्टर्स है वो चंद पैसों के लिए गलत लोगों का साथ दे के उनके मगबर ना बने और ग्राम पंचायत में एलेक्टरेशन का काम करते हैं और दर्गा खाली स्वान बोलके हैं वहां पर करते हो अच्छा क्या प्राबलम है आपको उनसे उन्हों हमा को तलाह दे जिये सा हम नहीं रहे ना चाहरे हमा प्लीज इन साथ दिलाएए वहां पर कंप्लेंट भी दिया हम ल कि त्रू में हम लोगा जाके जल्दी जल से जल फैसला कर लेना चाहले बच्चे टेंशन से पढ़ा ही नहीं हरे बच्चे कम्प्रेंट करा है आपको पुलिशेशन कर रहे हैं खाली कौंसलिंग कर रहे हैं लोग खुछ भी हल नहीं निकला अभी तक खाली आओ जो बोल रह हाले कर दूसाल हो गाला उसक का पुल्दी नहीं कर दे गालए तूसरी कर लेकर 10 साल हो गया उसके बाद आपको तुलाग पुलाग दे दी बुद्ट्री, वांब में उस्पाइब कारएब मारते है ओर आखिक पहते हम् सवरत से नियू है. आप होस्पिटल में पता लीजिए, वेरिफे कर लीजिए पुरा, हर एक बात पर आप लोग वेरिफे कर लीजिए, यह कान भैरा कर दिया हमारा और यह आखी को मार के पुरी आखी पोट के यह फून में पूरी लाए गए मेराज मोड़ कर रहे हैं मारा गट कर रहे हैं पूरी आपको ओर। आप बच्छां को लेखे लेखे लेकि लेखे लेकर लेखे बात ने कर आ रही हो यह बोले। हम उनके पास जा कर दो कि माहां पी चलिए जा लिया भुड़ाम भाति भुड़े गर्मारा डिबादी रहे गर को अब यह उनको वाइस्ताईनी है उनों को ऑनके लिए गैर मेर मुह में आप उनके में होच्ने में तो लो कोई सी जबरदस्ती से हम आपको कोई से हथ से रखते हैं जबरदस्ती रहो बगरे घर में जबरदस्ती रहना करते हैं क्यों रहते हैं ठीक है बोले आप हम बच्चों से भी आप पूछ ले सकते हैं, बच्चों अपनी मरजे से मेरे साथ हैं यह आप पूछ ले सकते हैं, मैं उनको कोई जबरदस्ती ने करते हैं, आप लोग हैं उनको डर नहीं है। और अवेननेस प्रोग्राम्स ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी की सहूलत के साथ मसलसिल चार साल से लगातार सव फिसद काम्याब नताइच। दाखले जारी हैं, आज ही तश्रिफ लाइए अपने लड़कियों के रोशन मस्तखबिल के लिए आप अपना इदारा खलं गर्ल्स ज आई घरा खलं वार्स न गोबे जाईच वान गर्म्स ए बाया हैं, आप अवे विया हैं एckoह है not बिल्स बाट बाट खजसा ले जाईए आग।